प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे C Ko क kab padhte hai। C Ko क kab padhte hai, देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में यदि किसी शब्द में सी के बाद ई आई वाई, यदि किसी शब्द में सी के बाद ई आई वाई नहीं हो, यदि किसी शब्द में सी के बाद ई आई वाई नहीं हो तो सी को हम क पढ़ेंगे। उदाहरण के लिए आपके सामने है, सी के बाद ए है तो यहाँ पर C Ko क पढ़ा जाएगा, ए को आई पढ़ा जाएगा, टी को ट पढ़ा जाएगा और इसका उच्चारण होता है कैट। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में सी के बाद ई आई वाई नहीं हो तो वहाँ पर सी को क पढ़ेंगे। उदाहरण के लिए आपके सामने है कैट। और अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, C Ko क kab padhte hai। सी के बाद ई आई वाई नहीं हो तो सी को क पढ़ते हैं, C Ko क पढ़ते हैं। जैसे आपके सामने है, सी के बाद ए है तो C Ko क पढ़ा जाएगा, तो टी को ट पढ़ा जाएगा, ए को आई पढ़ा जाएगा। इसका उच्चारण होता है कैट। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी सी को क पढ़ा जाएगा, यू को नहीं पढ़ा जाता, टी को ट पढ़ा जाएगा तो इसका उच्चारण होता है कट। ठीक उसी प्रकार सी को क पढ़ा जाएगा, एल ए को ला पढ़ा जाएगा, एस एस को स। देखिए, सी को क, एल ए को ला, एस एस को स पढ़ा जाएगा, तब इसका उच्चारण होगा क्लास। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.